आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question से Statement 1 कह रही कि अंडर आइडेंटिकल कंडीशंस 1 लीटर जो होता है oxygen गैस का, राइट, एंड 1 लीटर जो होती है ओजोन गैस की, वो कंटेन करती है आपकी same number of oxygen atoms को, राइट, क्लियर। और यहीं पर Statement 2 कह रही है कि जो हमारे पास 1 लीटर होती है oxygen gas and 1 litre होती है ओजोन गैस, वो कंटेन करती है same number of moles under identical conditions, fine. So देखो मेरे पास क्या है, आपके पास oxygen गैस है और आपके पास क्या है, ओजोन गैस है, राइट। इनका क्या है, मेरे पास 1 1 लीटर है, फाइन, क्लियर। सो अब अगर मैं बात करती हूँ, सो आपको यहाँ पर समझना होगा कि oxygen में अगर मैं बात करती हूँ तो मेरे पास 2 oxygen atoms हैं और यहीं पर ओजोन की बात करती हूँ तो मेरे पास क्या है, 3 oxygen atoms हैं, राइट। मतलब एटॉमिसिटी, ये बेसिकली इनकी क्या है, एटॉमिसिटी है। वैसे एग्जैक्टली कितने नंबर ऑफ atoms होते हैं वो हम एक बार देखते हैं। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर आइडेंटिकल कंडीशंस हैं सो इनमें आपके पास क्या same number of oxygen atoms present नहीं है। सो Statement 1 तो आपकी क्या है, फॉल्स है। Because अगर मैं क्या करती हूँ कि मेरे पास क्या है, सिमिलर कंडीशंस है, आइडेंटिकल कंडीशंस है, 1 लीटर मैं oxygen का ले रही हूँ। सो ये देखा जाता है कि हमारे पास, अ, अगर मैं बात करती हूँ oxygen की, सो समझ सकते हो कि जब होता क्या है कि देखो जब हमारे पास आइडेंटिकल कंडीशंस होती है, मतलब इनकी मेरे पास क्या वॉल्यूम सेम है, और अवोगाड्रो लॉ कहता है कि जब हमारे पास आइडेंटिकल कंडीशंस हो, हमारे पास डिफरेंट गैसेस की वॉल्यूम सेम हो, तो उसमें सेम नंबर ऑफ moles जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि वॉल्यूम जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है नंबर ऑफ moles से। सो मतलब oxygen का भी 1 मोल है और यहाँ पर ओजोन का भी क्या है, 1 मोल है, राइट। सो इट मीन्स मैं यहाँ से ये कह सकती हूँ कि 1 मोल में हमेशा हमारे पास क्या होता है, अवोगाड्रो नंबर ऑफ atoms होते हैं, राइट, मल्टीप्लाई बाय अगर हम atoms लेते हैं तो हम यहाँ पर उनकी एटॉमिसिटी भी लेते हैं, फाइन। सो अगर मैं यहाँ पर 1 मोल ले रही हूँ oxygen का तो उसकी एटॉमिसिटी क्या है, 2, राइट। सो इसमें 2 into six point zero two two into ten to the power twenty three atoms होंगे। और यहीं पर अगर मैं 1 मोल ले रही हूँ आपका ओजोन का, सो इसकी एटॉमिसिटी है 3 into six point zero two two into ten to the power twenty three atoms होंगे, राइट। सो आप देख सकते हो कि दोनों में डिफरेंट atoms जो है वो प्रेजेंट है, फाइन। सो इसलिए फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी फॉल्स होगी। एंड सेकंड भी मैं ये कहूंगी कि सेकंड स्टेटमेंट आपकी ट्रू है, because वॉल्यूम अगर सेम होती है so according to Avogadro law आपके नंबर ऑफ moles भी दोनों गैसेस में सेम होंगे अगर अंडर आइडेंटिकल कंडीशन। सो ये ट्रू है, सो ऑप्शन 4 करेक्ट होगा यहाँ से। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।